पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद E V M का मुद्दा गरमाया हुआ है। Congress समेत सभी विपक्षी पार्टियां सरकार पर E V M से छेड़छाड़ का आरोप लगा रही हैं। इसी बीच Congress नेता Veerappa Moily ने अपनी ही पार्टी को नसीहत दी है। Veerappa Moily ने Congress को लताड़ लगाते हुए कहा कि Congress E V M के बहाने अपनी हार छिपाना चाहती है। Congress के इस कदम को मोइली ने पूरी तरह निराशावादी मानसिकता कहा। आपको बता दें, हाल ही में Congress समेत सोलह विपक्षी पार्टियों ने E V M के मुद्दे पर चुनाव आयोग के खिलाफ याचिका दायर की है। पूर्व कानून मंत्री Veerappa Moily ने Congress के इस कदम पर सवाल उठाते हुए नसीहत दी कि Congress को इस मामले में राजनीतिक लाभ लेने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मोइली ने कहा, ये सिर्फ क्षेत्रीय दलों की लोक लुभावन कोशिश है। हमारी पार्टी भी इसमें साथ जुड़कर हार के बहाने तलाश रही है। जब मैं कानून मंत्री था उस वक्त E V M चलन में आए थे, उस समय भी इसको लेकर शिकायत आई थी, हमने तब उसे सुलझा लिया था। ये सब पार्टी को पता है। अब जब E V M के मुद्दे पर विरोध का माहौल है तो उसके साथ जुड़ जाना गलत है। हालांकि लगता नहीं कि Congress के शीर्ष नेतृत्व को मोइली की बात समझ में आई है, क्योंकि Congress ने उनकी बात से सीख लेने के बजाय उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी किया है। आपको बता दें, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के बाद सबसे पहले बसपा सुप्रीमो मायावती ने E V M पर सवाल खड़े किए थे, जिसके बाद बाकी दल उनका समर्थन करते चले गए। आम आदमी Party ने तो इस मुद्दे पर मोर्चा ही खोला हुआ है। हालांकि चुनाव आयोग साफ कर चुका है कि E V M में गड़बड़ी संभव नहीं है। N M F news की रिपोर्ट।